जय हिंद फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे maratha साम्राज्य की धरोहर की रक्षा करने वाले chhatrapati sambhaji maharaj की। ये भारतीय इतिहास के वो योद्धा हैं जिन्होंने भारत के इतिहास में अपनी अमिट छाप छोड़ी है। chhatrapati sambhaji maharaj, जिन्हें हम sambhaji भोंसले के नाम से भी जानते हैं, ये maratha साम्राज्य के संस्थापक Chhatrapati shivaji maharaj के बड़े बेटे थे। वीरता, साहस और शौर्य में ये अपने पिता पर ही गए थे और इनका जन्म 1657 में पुरंदर के किले में Chhatrapati shivaji और उनकी पत्नी साईबाई के घर हुआ था। Chhatrapati sambhaji केवल दो वर्ष के ही थे जब इनकी माता का देहांत हो जाता है और इसके बाद Chhatrapati shivaji की माता जीजाबाई के द्वारा इनका पालन पोषण किया जाता है। 1680 को Chhatrapati shivaji के निधन के बाद Chhatrapati sambhaji maratha साम्राज्य के दूसरे शासक बने। हालांकि राजा बनने से पहले इन्हें अपनी सौतेली माता सोयराबाई के पुत्र राजा राम के खिलाफ संघर्ष करना पड़ा, किंतु अंततः Chhatrapati sambhaji राजगद्दी पर विराजमान हुए। वह अपने पिता की ही भांति निडर और एक कुशल योद्धा होने के साथ साथ एक निपुण शासक भी थे। Chhatrapati sambhaji को बचपन से ही शस्त्रों के साथ साथ शास्त्रों की भी विद्या दी गई। युद्ध कौशल में वह अपने पिता पर ही गए थे। इन्होंने अपने पिता के साथ कई लड़ाइयों में भाग लिया और अपनी तलवार को शत्रुओं के रक्त से नहलाया। वह केवल आठ वर्ष के ही थे जब मुगलों और मराठाओं के बीच 1665 में पुरंदर की ट्रीटी की गई। इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग Chhatrapati shivaji maharaj को अपने तेईस किले मुगलों को देने पड़े। किलों के साथ साथ Chhatrapati shivaji को अपने आठ साल के पुत्र Chhatrapati sambhaji को भी पॉलिटिकल हॉस्टेज के रूप में भेजना पड़ा। इसके बाद 1666 में Chhatrapati shivaji और उनके पुत्र sambhaji औरंगजेब को मुगल दरबार में मिलने के लिए पहुंचते हैं, किंतु औरंगजेब द्वारा Chhatrapati महाराज का अपमान किया जाता है और उन्हें सम्मान नहीं दिया जाता, जिस कारण Chhatrapati दरबार से बाहर चले जाते हैं और इससे गुस्साए बादशाह ने Chhatrapati shivaji और उनके पुत्र sambhaji को नज़रबंद कर दिया। किंतु किसी तरह पिता और पुत्र वहां से निकलने में कामयाब हो जाते हैं और इसके बाद 1670 में Chhatrapati sambhaji अपने पिता Chhatrapati shivaji का साथ देते हैं मुगलों और बीजापुर के सुल्तान के खिलाफ कई लड़ाइयों में। इसके बाद 1680 में फाइनली राजगद्दी पर विराजमान होने के बाद Chhatrapati sambhaji maharaj ने अपनी सेना का नेतृत्व किया। 1681 में औरंगजेब का पुत्र अकबर पिता के खिलाफ विद्रोह करता है और पिता को गद्दी से हटाने के लिए दक्खन की तरफ पहुंचता है। औरंगजेब ने अकबर के विद्रोह को दबाने और मराठाओं को खत्म करने के लिए एक विशाल मुगल सेना के साथ दिल्ली से खिड़की, जो कि maharashtra के पास है, वहां तक मार्च किया। 1682 में विशाल मुगल सेना चारों तरफ से मराठाओं पर अटैक करती है और दूसरी तरफ Chhatrapati sambhaji भी पूरी तरह से तैयार थे। मुगलों की अधिक संख्या को देखकर Chhatrapati sambhaji ने गुरिल्ला वॉरफेयर की टेक्निक्स का इस्तेमाल किया। इस टेक्निक में maratha सैनिक बड़े-बड़े पहाड़ों और जंगलों में छिप जाते और एकदम अचानक से मुगलों पर आक्रमण करते और उन्हें संभलने का मौका तक न देते। इसके बाद Chhatrapati sambhaji द्वारा मुगलों की सिटी बुरहानपुर, जो कि प्रेजेंट डे मध्य प्रदेश में स्थित है, वहां पर भी अटैक किया गया और यहां से मराठाओं को काफ़ी धन प्राप्त हुआ, जिस कारण औरंगजेब का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। 1683 में छत्रपति संभाजी द्वारा कोंकण क्षेत्र पर आक्रमण किया गया और छत्रपति संभाजी मराठा साम्राज्य का विस्तार करना चाहते थे और दूसरी तरफ कोंकण वाले एरिया की भूमि भी काफ़ी उपजाऊ थी। कोंकण पर शक्तिशाली मुस्लिम राजवंश सिद्दी का नियंत्रण था, जो मराठाओं के खिलाफ मुगलों की मदद कर रहा था। अतः छत्रपति संभाजी ने अपनी तलवार के दम पर कोंकण पर नियंत्रण किया और इस तरह छत्रपति संभाजी के नेतृत्व में मराठाओं ने कई किले अपने नाम किए और वो मुगलों के लिए एक खतरा बनकर उभरे। कोंकण के बाद छत्रपति संभाजी का ध्यान मैसूर पर गया। मैसूर, जो कि प्रेजेंट डे कर्नाटका में स्थित है, मैसूर के राजा वाडियार ने विशाल सेना के साथ मराठाओं पर धावा बोला। दूसरी तरफ छत्रपति संभाजी महाराज के नेतृत्व में मराठा आगे बढ़े और इस युद्ध में मराठाओं की वीरता के कारण छत्रपति संभाजी महाराज विजयी रहे। इसके बाद छत्रपति संभाजी का पोर्चुगीज और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से भी युद्ध के मैदान में सामना हुआ। पोर्चुगीज लगातार भारत में अपनी स्थिति मजबूत कर रहे थे और वह भारत में गोवा के साथ साथ कई कोस्टल एरियाज में पोर्ट्स पर अपना कंट्रोल करते जा रहे थे, जिस कारण भारत के विदेशी व्यापार को वह अपने कंट्रोल में करते जा रहे थे। दूसरी तरफ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी बड़ी तेजी से भारत में अपने पांव पसार रही थी। छत्रपति संभाजी के under Maratha trade and commerce में अपना कंट्रोल चाहते थे ताकि फ्यूचर में होने वाले सैन्य अभियानों और युद्धों के लिए इकोनॉमिकली कोई समस्या ना आए। इसके लिए देश के कोस्टल इलाकों के पोर्ट्स पर कंट्रोल करना जरूरी था। मराठाओं के इस प्रयास को विफल करने की कोशिश की जा रही थी ब्रिटिशर्स और पोर्चुगीज के द्वारा, जिस कारण जल के साथ साथ भूमि पर भी कई लड़ाइयाँ लड़ेगी पोर्चुगीज और ब्रिटिशर्स के खिलाफ मराठाओं के द्वारा। लेकिन हर बार मराठा विजयी रहे और इस तरह कई महत्वपूर्ण पोर्ट्स पर कंट्रोल किया गया मराठाओं के द्वारा। इसके अलावा छत्रपति संभाजी का मराठाओं के सबसे बड़े शत्रु औरंगजेब से भी कई बार युद्ध के मैदान में आमना सामना हुआ। छत्रपति संभाजी महाराज के नेतृत्व में कई बार मराठाओं ने मुगलों को हराया। बुरहानपुर के किले पर हमले के बाद छत्रपति संभाजी द्वारा रामसेज के किले पर आक्रमण किया गया, जो कि मुगलों के कंट्रोल में था। रामसेज का किला, जो कि प्रेजेंट डे महाराष्ट्र में स्थित है, मराठा साम्राज्य के क्षेत्र विस्तार के आशय से छत्रपति संभाजी द्वारा इस पर धावा बोला गया। यह हमला सफल हुआ और मुगल सैनिक छत्रपति संभाजी का रौद्र रूप देखकर कांप उठे, जिसका परिणाम यह हुआ कि किले पर मराठाओं का नियंत्रण हुआ और इस जीत के साथ ही मराठाओं का इम्पोर्टेंट ट्रेड रूट और कई अन्य रिसोर्सेज पर कंट्रोल हुआ। इस तरह इस महान योद्धा के द्वारा 9 साल में लगभग 120 लड़ाइयाँ लड़ी गई और हर बार विजयी होकर छत्रपति sambhaji ने अपनी बहादुरी और साहस का परिचय दिया। लेकिन अपनों के विश्वासघात के कारण यह योद्धा मुगलों के द्वारा बंदी बना लिया गया। छत्रपति sambhaji के द्वारा गनोजी शिर्के, जो कि छत्रपति sambhaji की पत्नी येसुबाई के भाई थे, इन्हें छत्रपति sambhaji के द्वारा वतनदारी देने से मना किया गया, क्योंकि ये उनके पिता छत्रपति शिवाजी के स्वराज्य के सिद्धांत के खिलाफ था। इस चीज का बदला लेने के लिए गनोजी शिर्के ने औरंगजेब को छत्रपति sambhaji के बारे में इंफॉर्मेशन दी और जब छत्रपति sambhaji maharaj बहुत कम सेना के साथ सीक्रेटली रायगढ़ के रास्ते से जा रहे थे तो उस समय औरंगजेब के द्वारा इस शेर योद्धा को धोखे से बंदी बना लिया गया। छत्रपति sambhaji के साथ उनके परम मित्र कवि कलश भी थे। एक पॉलिटिकल प्रिजनर को जो बेसिक डिग्निटी दी जाती थी छत्रपति sambhaji को वो भी देने से इनकार कर दिया गया। छत्रपति sambhaji के सामने तीन शर्तें रखी गई। पहली, कि छत्रपति sambhaji औरंगजेब को अपना राजा मान ले। दूसरी, मुगलों को सारा लूटा हुआ खजाना वापस कर दे। और तीसरी, छत्रपति sambhaji इस्लाम कबूल कर ले। अपने लोगों के लिए मर मिटने और अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए खड़े इस योद्धा ने औरंगजेब की तीनों शर्तों को मानने से इनकार कर दिया और फिर औरंगजेब ने छत्रपति sambhaji को फिजिकली और मेंटली टॉर्चर करना शुरू कर दिया। लगातार 40 दिनों तक औरंगजेब के द्वारा छत्रपति sambhaji का एक-एक अंग काटा गया और हैवानियत की सभी हदें पार कर दी गई। उनकी आंखें गर्म सलाखों से फोड़ दी गई और हर रोज उन्हें तीन शर्तें मंजूर कर इस पीड़ा से मुक्त होने का प्रस्ताव दिया जाता। लेकिन अपनों से गद्दारी करना तो मराठाओं ने कभी सीखा ही नहीं था। इस तरह छत्रपति sambhaji मृत्यु को प्राप्त हुए। इवन उन्हें हिंदू रिचुअल्स के अनुसार अंतिम संस्कार तक नहीं दिया गया। छत्रपति sambhaji maharaj अपने पिता छत्रपति शिवाजी महाराज के स्वराज्य के आइडिया को प्रोटेक्ट करते करते शहीद हुए। इस तरह छत्रपति sambhaji maharaj, जो भारतीय इतिहास में धर्मवीर के नाम से जाने जाते हैं, एक ऐसे वीर योद्धा हैं जो मुगलों के खिलाफ अपनी बहादुरी और शौर्य के लिए जाने जाते हैं। वो जाने जाते हैं अपने स्वराज्य के आइडिया को प्रोटेक्ट करने और मराठा साम्राज्य की इंडिपेंडेंस को बरकरार रखने के लिए। छत्रपति sambhaji के बलिदान को हमेशा अन्याय के खिलाफ रेसिस्टेंस और दृढ़ संकल्प के रूप में याद किया जाएगा। और इसके अलावा मैंने छत्रपति शिवाजी महाराज और वीर महाराणा प्रताप पर ऑलरेडी वीडियोस बना दी हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उनके भी लिंक मिल जाएंगे। और आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.